हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से अपने यूट्यूब चैनल नॉलेज में। ifms 3.0 पर फिलहाल अभी सरेंडर के एंड सैलरी एरियर के ऑप्शन स्टार्ट नहीं हुए हैं। कोष कार्यालय द्वारा मौखिक रूप से प्राप्त निर्देशानुसार आप जो आपके सरेंडर एंड सैलरी एरियर्स के जो बिल हैं वो आप paymanager के माध्यम से प्रेषित कर सकते हैं। आइए paymanager पे हम फाइनेंशियल ईयर 2024-25 में सरेंडर का बिल कैसे प्रोसेस करेंगे, आइए देखते हैं। यहाँ मैंने डीडीओ लॉगिन किया हुआ है। सबसे पहले आपको बिल प्रोसेसिंग में जाना है एंड बिल नंबर एलोकेशन में जाना है। यहाँ आपको यहाँ पे बिल एलोकेशन करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको सेलेक्ट कैटेगरी पे क्लिक करना है। जैसे आप सेलेक्ट कैटेगरी पे क्लिक करेंगे, आप देखेंगे यहाँ पे आपको surrender bill का भी ऑप्शन मिल रहा है, सैलरी एरियर का भी मिल रहा है, बट आपको यहाँ पे अभी डीए का ऑप्शन नहीं है, तो आप डीए एरियर यहाँ से अभी नहीं बना सकते हैं। तो आपको यहाँ पे अभी surrender bill 15 days select करना है। उसके बाद ऑब्जेक्ट हेड डालेंगे, उसके बाद डेट सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद बिल नंबर डालेंगे। यहाँ हम बिल नंबर सेलेक्ट करेंगे, कौन सा बिल है वो यहाँ से हम सेलेक्ट कर लेंगे। बिल नंबर सेलेक्ट करने के बाद हमें यहाँ पे सबमिट बटन पे क्लिक करना है। जैसे हम सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे, bill register detail added successfully का हमें मैसेज मिलेगा। इसको ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपको अब सेकंड प्रोसेस रहेगी, बिल प्रोसेसिंग में वापस से जाना है। फोर्थ नंबर का ऑप्शन मिलेगा सरेंडर 15 डेज प्रिपरेशन, आपको सरेंडर 15 डेज पे क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करने के बाद आपको बिल सेलेक्ट करना है, फाइनेंशियल ईयर सेलेक्ट करना है, उसके बाद बिल नंबर सेलेक्ट करना है और यहाँ आपको ध्यान से सैंक्शन ऑर्डर सेलेक्ट करना है। जो ऑर्डर नंबर है डीए का वो अपडेट हो चुका है, यहाँ पे आप उसको देख सकते हैं। यहाँ आपको तीन तरह के डीए मिल रहे हैं, तो आपको यहाँ पे जो ये सेकंड वाला ऑप्शन है यहाँ पे उसको सेलेक्ट कर लेना है। इस पर हम क्लिक करेंगे। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे डेट का ऑप्शन मिलेगा, जो भी सैंक्शन डेट है वो डाल दीजिए आप यहाँ पे। उसके बाद आपको यहाँ पे इंडिविजुअल पे क्लिक करना है। जैसे हम इंडिविजुअल पे क्लिक करेंगे चार तरह के ऑप्शन मिलेंगे, आप यहाँ पे सर्च बाय नेम कर सकते हैं। इस पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे फर्स्ट टू डिजिट डालनी है जो भी एम्प्लॉय है उसके नेम की। यहाँ जैसे ही हम डिजिट डालेंगे एम्प्लॉय का नेम हमारे सामने यहाँ शो हो जाएगा। जैसे हम इस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे हमें ऑप्शन मिलेगा 15 लिखा हुआ है, इसको हमें यहाँ पे सिंपल ऐड बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही हम ऐड बटन पे क्लिक करेंगे ऊपर मैसेज दे देगा ये सरेंडर डिटेल्स इंसर्टेड सक्सेसफुली। आपको सिंपल यहाँ पे ओके कर देना है। ओके करने के बाद आप देखेंगे कि यहाँ पे जो उसका अमाउंट है एंड ग्रॉस अमाउंट है वो यहाँ पे आ गया है। इसके बाद आपको यहाँ पे सिंपल अगर दूसरे एम्प्लॉय का भी नाम आप यहाँ पे ऐड करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। मैं यहाँ ऐड कर देता हूँ। वापस से उसे सर्च कर लेंगे, या इस नेम पे वापस से क्लिक करेंगे। नेम पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर से ऐड बटन पे क्लिक करना है।
यहाँ पे सरेंडर डिटेल्स इंसर्टेड सक्सेसफुली का मैसेज मिलेगा, आपको इसको ओके कर देना है। अब आप देखेंगे यहाँ पे अगर आपने एम्प्लॉय गलत सेलेक्ट कर लिए हैं तो आप वापस यहाँ पे चेकबॉक्स पे क्लिक करके डिलीट भी कर सकते हैं। और यहाँ पे आप देखेंगे हमने दो एम्प्लॉय सेलेक्ट करे थे, दोनों के दोनों एम्प्लॉय यहाँ पे शो हो गए हैं। तो आपकी ये सेकंड प्रोसेस कंप्लीट हो गई है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको रिपोर्ट्स एक बार चेक कर लेनी है पहले कि आपका बिल सही से प्रोसेस हुआ है या नहीं। तो आपको यहाँ अदर बिल में जाना है। अदर बिल में जाने के बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा नीचे, सॉरी आपको रिपोर्ट्स में जाना है। रिपोर्ट्स में जाने के बाद आपको यहाँ पे सरेंडर रिपोर्ट का ऑप्शन मिलेगा। सरेंडर 15 डेज इनर पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको बिल नंबर सेलेक्ट करना है, वापस से बिल नंबर सेलेक्ट करना है। आपको यहाँ पे इनर आउटर शेड्यूल तीनों आपको एक बार चेक कर लेनी है। एक बार हम यहाँ पे इनर चेक कर लेते हैं। इनर पे क्लिक करने के बाद शो रिपोर्ट पे क्लिक करेंगे। जैसे ही हम शो रिपोर्ट पे क्लिक करेंगे यहाँ हम देखेंगे हमारी रिपोर्ट डाउनलोड हो गई है। इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे इसको डाउनलोड कर लेंगे। यहाँ डाउनलोड करने के बाद अब आपको यहाँ अच्छे से चेक कर लेना है कि जो आपका बेसिक के अकॉर्डिंग आपका जो ये अमाउंट बना है वो सही बना है या नहीं बना है। इसको अच्छे से चेक कीजिए, इसमें डीए इंक्लूड है या नहीं है, डीए 50% के अकॉर्डिंग इंक्लूड है या नहीं है, इसी के अकॉर्डिंग आपको पूरा चेक करना है। यहाँ डिटेल सही है तो मैं इसको अभी यहाँ से क्लोज कर देता हूँ। यहाँ से इसको हटा देंगे। हटाने के बाद अब हमें क्या करना है, हमें डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। ऑथोराइजेशन में जाएंगे, यहाँ पे डॉक यहाँ पे हमें ऑप्शन मिलेगा डॉक्यूमेंट अपलोड का, सेकंड नंबर पे इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही इस पे हम क्लिक करेंगे यहाँ पे हमें सेलेक्ट कैटेगरी करना है, कौन सा बिल बना रहे हैं हम, surrender bill 15 डेज। तो यहाँ पे ग्रुप नेम सेलेक्ट कर लेंगे, ऑटोमेटिक आ जाएगा। सेलेक्ट बिल नंबर, इसको सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे हमें सैंक्शन ऑफ सरेंडर ऑर्डर, इसकी हमें यहाँ पे जो भी हमारे कार्यालय का हमारे द्वारा ऑर्डर जारी किया जाता है डीडीओ के द्वारा सरेंडर उठाने का, तो वो हमें यहाँ पे अटैच कर देना है चूज फाइल पे क्लिक करके। आप जब तक डॉक्यूमेंट अटैच नहीं करेंगे बिल डीडीओ फॉरवर्ड नहीं होगा। तो आपको यहाँ पे आपका जो भी ऑर्डर है वो यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है और उसको सिंपल यहाँ पे सबमिट बटन पे क्लिक करना है। और भी ऑर्डर अगर आपके पास कोई है आपके आप लगाते हैं तो उसको यहाँ पे आप सबमिट कर सकते हैं इजीली। यहाँ पे डॉक्यूमेंट में जाके यहाँ हम देखेंगे डॉक्यूमेंट अपलोडेड सक्सेसफुली का हमारे पास मैसेज आएगा, इसको हमें ओके कर देना है। यहाँ पे जैसे हम ओके करेंगे हमारा जो डॉक्यूमेंट है यहाँ अपलोड हो गया है। अब हमें वापस से यहाँ पे बिल प्रोसेसिंग में आना है और बिल प्रोसेसिंग में आके हमें यहाँ पे फॉरवर्ड टू डीडीओ पे क्लिक करना है। जैसे ही हम फॉरवर्ड टू डीडीओ पे क्लिक करेंगे हमें बिल टाइप सेलेक्ट करना है, सरेंडर, उसके बाद बिल नेम सेलेक्ट करेंगे। यहाँ हम देखेंगे हमारे पास बिल की डिटेल आ जाएगी, जो भी अमाउंट बना है उसको चेकबॉक्स पे क्लिक करेंगे। चेकबॉक्स पे क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पे सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद ऊपर एक मैसेज आएगा, उसको हमें ओके कर देना है। उसके बाद हमें यहाँ पे वैलिडेट बजट पे क्लिक करना है।
बजट वैलिडेट सक्सेसफुली का मैसेज आ गया है, इसको भी ओके कर देना है और उसके बाद हमें यहाँ पे फॉरवर्ड बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही हम फॉरवर्ड बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे हमारा बिल सक्सेसफुली फॉरवर्ड हो जाएगा, डीडीओ फॉरवर्ड। इसको आपको यहाँ पे ओके कर देना। अब ये बिल आपका फॉरवर्ड हुआ है या नहीं हुआ है, इसको पहले चेक कर लीजिए, क्योंकि अभी paymanager पे प्रॉब्लम आ रही थी बीच में। तो हमें यहाँ पे वापस से ऑथोराइजेशन में जाना है एंड यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा व्यू बिल स्टेटस का। तो आप यहाँ पे आपका जो भी व्यू बिल स्टेटस है यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद मंथ सेलेक्ट करेंगे, जो भी मंथ है अभी अप्रैल। उसके बाद फाइनेंशियल ईयर सेलेक्ट करेंगे, कैटेगरी कौन सी है बिल की वो सेलेक्ट करेंगे। आप देखेंगे यहाँ पे कि आपका जो बिल था वो सक्सेसफुली यहाँ से bill number assign process and DDO forward हो गया है। अब ये केवल ट्रेजरी फॉरवर्ड होना बाकी है। तो अब हमें क्या करना है, यहाँ पे ऑथोराइज, यहाँ सबसे पहले हमें रिपोर्ट्स में जाना है। रिपोर्ट्स में जाके हमें सरेंडर रिपोर्ट जान, पे जाना है। इसके बाद सरेंडर 15 डेज इनर पे क्लिक करेंगे। अब हमें यहाँ पे one by one inner outer schedule तीनों डाउनलोड कर लेने हैं। इस पर क्लिक करेंगे, सेलेक्ट पे इनर पे क्लिक करेंगे, शो रिपोर्ट पे क्लिक करेंगे तो वो हमारी रिपोर्ट वहाँ डाउनलोड हो जाएगी। वापस से आउटर पे क्लिक करेंगे, शो रिपोर्ट पे क्लिक करेंगे तो हमारी जो सेकंड रिपोर्ट है वो भी डाउनलोड हो जाएगी। इस तरह हमें तीनों रिपोर्ट्स यहाँ पे एक एक करके डाउनलोड कर लेनी है। यहाँ तीनों रिपोर्ट डाउनलोड होने के बाद हमें यहाँ पे ऑथोराइजेशन में जाना है एंड यहाँ पे हमें ऑप्शन मिलेगा डॉक्यूमेंट डिजिटल साइन का, इस पे हमें क्लिक करना है। जैसे हम इस पे क्लिक करेंगे, कैटेगरी सेलेक्ट करनी है, वापस से surrender bill, group name select करना है। इसके बाद हमें यहाँ पे बिल नंबर प्रदर्शित होगा, यहाँ पे हमें चेकबॉक्स पे क्लिक करना है। जैसे ही हम क्लिक करेंगे, यहाँ पे हमें अभी मैसेज मिल रहा है अनसाइंड फाइल 3 एंड टोटल साइन फाइल 0। तो आपको यहाँ पे साइन बाय डीएससी पे क्लिक करना है, आपका डोंगल लगा लेना है, उसके बाद साइन बाय डीएससी पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको एक पॉपअप ओपन होगा, वहाँ पे क्लिक करके आपको उसको आपका पासवर्ड डाल के ओके कर देना है। तो आपकी जो ये फाइल है ये साइन हो जाएगी यहाँ पे। तो ये 3 का ऑप्शन आ रहा है आपके पास, तो ये टोटल साइन फाइल में भी यहाँ पे 3 का ऑप्शन आ जाएगा। तो इस तरह आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट डिजिटल सिग्नेचर कर लेने हैं। फाइनली आपको ऑथोराइजेशन में जाना है and bill forward to treasury करना है। यहाँ आपको ऑप्शन दिया हुआ है, सेलेक्ट बिल कर लेना है, बिल नेम सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद यहाँ पे आपको डायरेक्ट नीचे फॉरवर्ड बटन पे क्लिक कर देना है। तो ये थी आज की पूरी प्रोसेस surrender bill बनाने की। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही नोटिफिकेशन के बटन को जरूर ऑन रखें। Thank you so much.